लास्ट पार्ट में देखे थे कि टारगेट बताने वाला लड़का मतलब डोंग को कोई मार देता है एंड उसकी बहन कबट में बेहोश हो जाती है। फिर उसे जल्दी से हॉस्पिटल ले जाते हैं। उधर घर में सारे फोरेंसिक डिपार्टमेंट आके चेकिंग करते हैं। फिर ताई स्मेल करके बोलते हैं कि ज़रूर तीन बजे के आसपास मर्डर हुआ होगा। पहले चोरी हुई और अब मर्डर। फिर पार्क डोंग के बारे में बताता है कि वो अपनी छोटी बहन के साथ अकेले रहता था। चीफ पूछता है, उसकी बहन सही तो है ना? वो बोलता है कि लग तो रहा है, अभी देखते हैं। फिर सुनजे देखता है कि कबट में होल है तो उसके अंदर बजा कर बैठ कर देखता है कि अंदर से सब कुछ दिख रहा है जहाँ पर डोंग का मर्डर हुआ था। तो समझ जाता है कि ज़रूर उसकी बहन ने उसका मर्डर होते हुए देखी होगी। फिर पाक और सुंजय डॉक्टर जिन के पास जाते हैं, वो बताते हैं कि ज़्यादा खून बहने की वजह से मौत हो गई है। फिर पाक पूछता है कि ये किचन के चाकू से मारा हुआ है ना, घाव से लग रहा है। तो डॉक्टर जिन बोलता है कि मैंने तो सुना था कि तुम न्यू हो, बट मैं तो इम्प्रेस हो गया। पाक मन में सोचता है, तुझे पता भी है कि मैंने कितने डेड बॉडी देखा हूँ? फिर डॉक्टर जीन बोलता है कि हाँ सही बोले, किचन के चाकू से ही मारा गया है। फिर सुंजय पूछता है कि कब मर्डर हुआ है तो डॉक्टर जीन बताता है कि दो से छह बजे के बीच में हुआ है। तो पाक बोलता है मतलब उसकी बहन आधा दिन पूरा कबर्ड में थी। तो फिर सुंजय बोलता है कि उसने डोंग को मरते हुए देखी है। पाक पूछता है, क्या मतलब उसने किलर को देखी है? फिर दोनों हॉस्पिटल जाते हैं तो डॉक्टर बताते हैं कि बच्ची बहुत शौक में है, इसलिए किसी से बात नहीं कर रही है। वो लोग बात करने की कोशिश भी करते हैं, बट वो कुछ नहीं बोलती। तो सुनजय जेई को कॉल करके हॉस्पिटल में बुलाता है, वो देखती है कि बच्ची से बात कर तो बोलती है कि मैं उसे कैसे बात करूँगी जो बोलना ही नहीं चाह रहा है। तो सुंजय बोलता है कि मैंने तुम्हें इसलिए बुलाया हूँ ताकि तुम इसको बुलवा सको। पूरे दिन वो अपने भाई की बॉडी के साथ ही घर में थी तो पता लगाओ कि इसने क्या देखी है। पाक बोलता है कि इसका चेहरा देखकर ही लग रहा है कि इसको बच्चे पसंद नहीं है। ये क्या बुलवाई? सुनजय बिना बात का जवाब दिए चला जा। तो पाक भड़क जाता है कि वापस इसने मुझे इग्नोर किया, जवाब नहीं दे रहा है तो बाहर जाकर उसको एक टपली मारता है और बोलता है कि अब सुकून मिला। फिर सुनजय उसको घूरता रहता है तो बोलता है, क्या मारना चाहते हो तो मारो ना, अगर मेरी पहली बात सुन ली होती तो आज उसका भाई और वो दोनों सही सलामत होते। तुम बस क्रिमिनल के पीछे भागते हो, विक्टिम का ख्याल नहीं आता क्या? तभी सुनजय उसी को एक पंच मार के नाक से खून निकाल देता है। सुनजय बोलता है, तुमने ही बोले थे ना मारने। फिर पाक भी उसको पंच मार के उसके भी नाक से खून निकालता है। फिर दोनों बच्चे की तरह लड़ते रहते हैं। तभी पूरे सारे लोग आके वो दोनों को रोकते हैं। फिर पुलिस स्टेशन में पाक और सुंजय नाक में रुई डाल के बैठे रहते हैं। फिर चीफ पाक को बुलाता है एक रूम में और बोलता है कि दो पुलिस वाले दिन दहाड़े ऐसे कैसे लड़ सकते हैं? तो पाक बोलता है, मैं तो हमेशा से उसे मारना चाहता था, मुझे उसका पार्टनर क्यों बनाए? चीफ बोलता है कि मैं तो इसलिए बनाया क्योंकि वो कल्प्रिट पकड़ने में एक्सपर्ट है। वो बोलता है कि इसके पास कोई इमोशन नाम की चीज़ ही नहीं है, हमेशा से ऐसा ही था क्या? तो चीफ बोलता है कि हाँ ऐसा ही है। वहाँ सुनजे कॉल रिकॉर्ड चेक करता है, डोंग का देखता है कि इंटरनेट कैफे का बहुत बार नाम आया है। फिर पाक आके उस सिक्योरिटी कंपनी के एम्प्लॉय की डिटेल चेक करता है। वहाँ से पता चलता है कि उसको एक आदमी मिलता है जिसको निकाल दिया गया था चोरी के लिए। वो बोलता है, क्या कमीना है, इसका काम है कि चोरी से बचाना, बट चोरी ही कर रहा है।
फिर जब उसकी फ़ोटो देखता है तो वो उसको चोर जैसा लगता है। सुंजय इंटरनेट कैफ़े में कॉल करके पूछता है तो फिर वो लोग उसको एड्रेस देते तो सुंजय उठता है जाने के लिए। पाक उसको देखकर उठता है तो सुंजय बोलता है, कहीं जाना है तो जाओ। तो पाक बोलता है, पहले तुम उठे हो ना, तुम जाओ। वहाँ बच्ची सो के उठती है, अपने पास जेई को देख के वो मुँह फेर लेती है। को भी नहीं समझता है कि क्या बात करे, इसलिए वो बस अपना नाम बता के छुप हो जाती है। यहाँ दोनों इंटरनेट कैफ़े जाते हैं, सुंजय बोलता है, तुम्हें तो कहीं और जाना था ना, मेरा पीछा क्यों कर रहे हो? वो बोलता है, मुझे भी यहीं आना था। फिर अंदर जाके वो चोर वाले का फ़ोटो दिखाकर पूछता है तो ओनर बताता है कि हाँ वो हमेशा यहाँ आया करता था और वो डोंग का पैसा भरता था। फिर सुंजय और पाक पुलिस स्टेशन आके बताते हैं कि ये चोर अपनी साथी के साथ रहता है। ये दोनों डोंग से बातें करते थे और डोंग के घर से भी दो लोगों के शूज़ के निशान मिले हैं। मतलब यही दोनों ने ही मारे होंगे। चीफ बोलता है कि इसको ढूंढना शुरू करो। फिर ये दोनों सिक्योरिटी कंपनी के बंदे से पूछते हैं तो वो बताता है कि हाँ मुझे कॉल करके पूछ रहे थे कि कौन से एरिया में मैं काम करता हूँ। तो सुंजय बोलता है कि हमें भी बताने कौन से एरिया है। तो वो बताता है अपने टैब निकाल के। तो पाक मन में बोलता है कि मुझे लगा कंप्यूटर होगा ये, बट इतना छोटा क्यों है? फिर सुंजय देखता है कि वो एरिया में वो दो घर भी शामिल है जिधर वो लोग ने पहले चोरी किए थे। तो वो लोग समझ जाते हैं कि आज रात भी शायद कोई चोरी करेंगे। तो इस घर के पास चीफ लोग पहरादारी करते हैं, दूसरे घर पे पाक और सुंजय करते हैं। वहाँ हॉस्पिटल में जेई बच्ची के लिए चॉकलेट ले जाती है, बट वो फिर मुँह फेर लेती है तो जेई वहीं पे रख देती है। फिर यहाँ सुबह तक ये लोग चोर का इंतज़ार करते हैं, चोर का कुछ पता नहीं रहता। वहाँ जेई देखती है कि बच्ची कुछ खा नहीं रही है, नहीं खाना और नहीं उसका चॉकलेट। इधर चोर घर के सारे पैसे चोरी करके जा रहे थे तो पाक और सुंजय उसे रोकते हैं। फिर सुंजय जेई को कॉल करके बोलता है कि हमने दो लोग को पकड़े हैं, बट वो लोग बस चोरी का इल्ज़ाम कबूल कर रहे हैं, मर्डर का नहीं। अगर बच्ची कुछ बोलेगी तो कॉल करने। फिर सुंजय एक से सवाल करता है डोंग के बारे में, बट वो बोलता है कि मुझे नहीं पता, मैंने कभी नहीं देखा। दूसरी तरफ़ पाक दूसरे से सवाल करता है, वो भी वही बोलता है। तो पाक उसको बोलता है कि मुझे मालूम है तुमने नहीं मारे हो, उसने ही मारा है, तो बता दो, बात छुपा के कुछ फ़ायदा नहीं होगा। तुम्हें क्या लगता है वो नहीं बोलेगा, तुम्हारा नाम फंसा देगा, फिर जेल में सड़ना तुम। अगर कुछ बोलना चाहते हो तो बुलाना। बाहर जाके वो चीफ से पूछता है कि वो लोग के घर से कुछ मिला, तो वो लोग बताते हैं कि नहीं, सिर्फ चोरी का सामान मिला, कोई मर्डर का चाकू नहीं मिला। फिर वो सुंजय से पूछता है कि जेई से कुछ मालूम हुआ, तो वो बोलता है कि नहीं। पाक बोलता है क्या कर रही है वो, तीन दिन हो गए टाइम वेस्ट कर रही है। ये सुन के सुंजय जाता है हॉस्पिटल। उधर जेई बच्ची से बात करने की कोशिश करती है ये बोल के कि मैंने आज तक तुम जैसे बच्ची से कभी बात नहीं की हूँ, मेरा काम ऐसा है कि मैं क्रिमिनल लोगों से बात करती हूँ एंड वो लोग हमेशा बोलने के लिए तैयार रहते थे, इसलिए मुझे ज़्यादा बोलने की ज़रूरत नहीं पड़ती थी, बट आज लगता है कि मेरी बारी है। फिर वो उसको अपने बारे में बताती है कि जेई ने अपने पेरेंट्स को मरते हुए देखी है। फिर पहले का दिखाता है जहाँ जेई के पेरेंट्स आग लगने की वजह से मर रहे थे, पर जेई को कुछ समझता नहीं कि क्या करे और वो उसके पास जा भी नहीं पा रही थी, इसलिए सब लोग बोलते हैं कि जेई ने ही घर में आग लगाई है करके। तभी बाहर सुंजय आके भी सुन लेता है सब कुछ। जेई बताती है कि बहुत लंबे टाइम तक उसको सब लोग ने किलर बोले थे। वो बोलती कि पंद्रह साल हो गए हैं, बट हमेशा पछतावा होता है कि कुछ क्यों नहीं की मैंने उस टाइम पे।
बच्ची ये सब सुन के रोने लगती है। फिर जेई बोलती है कि उससे तुम्हारी मर्ज़ी है, अगर तुम कुछ नहीं करना चाहती हो तो, बट तुम चाहो तो बहुत कुछ कर सकती हो। फिर वो बच्ची रो रो के बोलती है, डोंग भाई ने बोले थे कि कबट में रहने। फिर दिखाता है कि डोंग अपनी बहन से प्रॉमिस लेता है कि वो कबट से बाहर नहीं निकलेगी और उसको अंदर छुपा देता है। फिर ये दोनों चोर डोंग से पूछते हैं कि तुम्हें पुलिस ने कैसे छोड़ दिया, तो वो बोलता है कि मैंने बोला कि ऐसे ही घर घूम रहा था तो कोई सबूत नहीं था इसलिए छोड़ दिया। फिर उसमें से एक बोलता है कि तुमने बोले और वो तुम्हारा विश्वास कर लिए, फिर पुलिस कैसे आई थी दूसरे घर में, बोल के उसे लात मारता है। फिर चाकू निकाल के मारता है। अंदर बच्ची ये सब देख लेती है बट कंट्रोल करती है। बाहर वो दूसरे को बोलता है कि तुम भी चाकू से मारो और उसे भी मारवाता है। फिर डोंग दरवाज़ा बंद करने की कोशिश करता है ताकि उसकी बहन देख ना सके, बट उससे पहले ही उसका दम टूट जाता है। ये सब बता के बच्ची बहुत रोती है, जेई को नहीं समझता है क्या करे तो उसको थपथपाती है। उधर पुलिस स्टेशन में दोनों को ले जाते हैं जेल। इधर बच्ची को हॉस्पिटल से डिस्चार्ज मिलता है, वो जेई का चॉकलेट भी साथ में लेके जाती है। फिर कार में से जेई को बाय बोलती है, पीछे से सुन ये सब देख लेता है। फिर दिखाता है कि नदी के पास किलर सिगरेट पी के एक लड़की को मारा है, सेम पुराने तरीके से जैसे पहले देखे थे हमने, और उसके पैर पे सात डॉट रहते हैं। फिर पुलिस लोग क्राइम सीन पर जाते हैं और बातें करते रहते हैं कि अब देखना सुंजय आएगा जिन्होंने किया है। फिर वैसे ही होता है, सुंजय भाग के पुलिस स्टेशन जाता है केस के बारे में देखने के लिए, बट पुलिस वाले उसे अंदर जाने नहीं देते हैं क्योंकि वो दूसरी टीम से जो बिलोंग करता था एंड मर्डर दूसरे एरिया में हुआ था, इसलिए दूसरी टीम्स इस केस के इंचार्ज रहते हैं। फिर टीवी पे न्यूज़ आता रहता है तो पाक मीना और ताई को बात करते सुनता है कि ये वही सीरियल किलर है ना जिसको सुंजय पकड़ने में फेल हो गया था। जब भी ऐसा केस सुंजय सुनता है तो पुलिस स्टेशन के चक्कर काटता है। फिर पाक जुनहो का नाम सुनता है तो बोलता है कि पहचाना लग रहा है। फिर पाक चीफ को इस इशारे से बुलाकर यूनसुक के बारे में पूछता है तो चीफ बोलता है लगता है कि मैं उसे जल्दी ही ढूंढ लूंगा, बट एक्चुअली मैं चीफ को कोई रिकॉर्ड नहीं मिलता है यूनसुक के बारे में। तो वो कम्युनिटी में कॉल करके पूछता तो वो लोग बोलते हैं कि हाँ रिकॉर्ड हमारे पास भी नहीं है, हो सकता है वो गुम हो गई हो इसलिए रिकॉर्ड नहीं है। ये सुन के पाक खुश हो जाता है। फिर वो जाता है 2016 वाले पाक के बारे में पता लगाने उसके पुराने पुलिस स्टेशन। वहाँ जाकर पूछता है 2016 वाले पाक के बारे में उसका खुद का दोस्त बता के, बट पुलिस वाले बोलते हैं कि उसका लेटर आया था बट हम भी उस तक नहीं पहुंच पा रहे हैं। फिर वो लोग पाक को वो लेटर देते हैं और बोलते हैं कि अगर आप बात कर पाओ तो उनको ये दे देना। बाहर आके पाक बोलते हैं कि एक इंसान गुम हो गया है और ये लोग बिल भेज रहे हैं। फिर वो एक लेटर खोलकर देखता है स्पीडिंग टिकट का आता है, मतलब कि जो सिग्नल पर ज़्यादा स्पीड से गाड़ी चलाता है। तो उसमें देखता है कि लाइसेंस नंबर, तो उसको याद आता है कि जब वो फ्यूचर में आया था टनल से सबसे पहले जिस कार से टकराने वाला था उसका लाइसेंस नंबर भी सेम था, मतलब जिसको वो बोल रहा था कि बाहर निकलने वो पाक रहता है 2016 वाला। ये जान के पाक शौक हो जाता है। उधर चर्च में एक आदमी फादर को कन्फेंस करता रहता है कि एक औरत मरते टाइम बोल रही थी कि मुझे जीने दो, मुझे जीने दो, मेरा बच्चा है।
और हमें पास्ट का दिखाता है जहाँ वही सीरियल किलर एक औरत को मार रहा होता है। फिर ये बोलता है कि काफ़ी दिन हो गए उस बात को, बट मुझे अभी भी याद आ रहा है, मैं रुकना तो चाहता हूँ बट मैं रुक नहीं पा रहा हूँ, बोल कर जाता रहता है। और फिर हमें लास्ट में दिखाता है वो ही सात डॉट वाली औरत की लाश को। एंड यहीं पर एपिसोड ख़त्म हो जाता है।
तो नेक्स्ट एपिसोड देखने के लिए चैनल को Subscribe ज़रूर करें एंड बेल नोटिफिकेशन ज़रूर ऑन करें। अगर ड्रामा अच्छा लग रहा हो और वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में। Bye, take care.